नमस्कार, मैं हूँ गीतिका पांडे और आप देख रहे हैं मध्य प्रदेश का number one news channel clean news MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की सभी शाम तक की मुख्य खबरें फटाफट अंदाज में।
शिवराज कैबिनेट की बैठक खत्म, पत्रकार सम्मान निधि की राशि दुगनी करने को मिली स्वीकृति। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आज कैबिनेट की बैठक बुलाई। इस बैठक में कई अहम मुद्दों पर चर्चा की गई, साथ ही कई प्रस्तावों पर मुहर भी लगी। गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने कैबिनेट के फैसलों की जानकारी दी। बता दें कि पत्रकार सम्मान निधि दस हजार से बढ़कर बीस हजार करने और बीस हजार से चालीस हजार करने को कैबिनेट की स्वीकृति मिली है। चुनाव से पहले कर्मचारियों को मिल सकती है एक और गुड न्यूज। एक करोड़ केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशनर्स के लिए महँगाई भत्ता वृद्धि पर ताजा अपडेट है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अक्टूबर में नवरात्रि दशहरे के बीच केंद्रीय कर्मचारियों के डीए में तीन फीसद वृद्धि का ऐलान हो सकता है। वर्तमान में डीए बयालीस परसेंट है, जो बढ़कर पैंतालीस परसेंट हो सकता है। बीजेपी उम्मीदवारों की दूसरी लिस्ट पर kamalnath का तंज, नहीं मिल रहे उम्मीदवार। भाजपा ने सोमवार को विधानसभा चुनाव के लिए अपने उम्मीदवारों की दूसरी सूची जारी कर दी। इस सूची में उनतालीस नाम हैं, जिसमें तीन केंद्रीय मंत्रियों सहित सात सांसद शामिल हैं। दूसरी सूची आने के बाद कांग्रेस इन नामों पर तंज कस रही है। kamalnath ने कहा कि विधानसभा चुनाव में सांसदों को टिकट देने के बाद से साबित होता है कि बीजेपी अपनी स्थिति स्वीकार कर चुकी है। भाजपा को लगा बड़ा झटका, दूसरी लिस्ट आते ही एक और बड़े नेता ने दिया इस्तीफा। बीते दिन एमपी बीजेपी में अपनी उनतालीस उम्मीदवारों की दूसरी सूची जारी कर दी। इस सूची में सात सांसद और तीन केंद्रीय मंत्री को चुनावी मैदान में उतारा गया। इस लिस्ट में कई चौंकाने वाले नाम सामने आए तो उधर टिकट कटने से कई नेताओं में रोष है जो खुलकर सामने आ रहा है। लिस्ट जारी होने के कुछ घंटे बाद ही सीधी से भाजपा के एक और बड़े नेता, प्रदेश कार्य समिति सदस्य डॉक्टर राजेश मिश्र ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया है। कैबिनेट बैठक में कई प्रस्ताव पर लगी मुहर, कोटवार अतिथि विद्वान पटवारियों को भी तोहफा। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में आज मंगलवार को सीएम शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में कैबिनेट बैठक संपन्न हुई। बैठक में प्रदेश के पटवारियों, पत्रकारों और कोटवारों को बड़ा तोहफा दिया गया। वहीं पिछौर को नई तहसील और संबल खिलाड़ी योजना शुरू करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी गई। सीएम ने कलेक्टर्स को दिए ये निर्देश, हितग्राहियों को जल्द जारी होगी राशि। मुख्यमंत्री ladli behna योजना के लाभार्थियों के लिए अच्छी खबर है, बहनों को जल्द साढ़े चार सौ रुपए में गैस सिलेंडर का लाभ मिलेगा। इस संबंध में सीएम शिवराज सिंह चौहान ने वीडियो कॉन्फ्रेंस द्वारा जिला कलेक्टर से प्रदेश में रियायती दर पर रसोई गैस सुविधा उपलब्ध करवाने के लिए बहनों के पंजीयन कार्य में तेजी लाने को कहा। सुभाष नगर से आरकेएमपी के बीच मेट्रो का safety trial, final trial run दो अक्टूबर को होगा। भोपाल के सुभाष नगर स्थित मेट्रो डिपो में कनेक्टिविटी और टेस्टिंग प्रोसेस पूरी होने के बाद कोच ट्रैक पर आ गई। मंगलवार को इसका सेफ्टी ट्रायल रन शुरू हुआ। सुभाष नगर से आरकेएमपी स्टेशन के बीच मेट्रो का सेफ्टी ट्रायल किया जा रहा है।
इंदौर में इन्फोसिस से 50 एकड़ जमीन वापस लेगी सरकार। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में मंगलवार को हुई कैबिनेट बैठक में कई अहम प्रस्तावों को मंजूरी दी गई। कैबिनेट में सरकार ने इंदौर में इन्फोसिस से 50 एकड़ जमीन वापस लेने का फैसला किया। बीजेपी की दूसरी लिस्ट से भी ज्योतिरादित्य सिंधिया नदारद, कांग्रेस ने कसा तंज। बीजेपी द्वारा जारी दूसरी सूची में तीन केंद्रीय मंत्रियों सहित सात सांसदों और राष्ट्रीय महासचिव का नाम भी शामिल है, लेकिन ज्योतिरादित्य सिंधिया दूसरी सूची से भी नदारद हैं। वहीं उनके दो समर्थकों के नाम भी काटे गए। इसे लेकर कांग्रेस ने कटाक्ष करते हुए कहा कि शायद बीजेपी ने कुछ नाम सरपंच चुनाव के लिए आरक्षित कर रखे हैं। मध्य प्रदेश में आज धूप छांव और बूंदाबांदी होगी। मध्य प्रदेश के अधिकतर जिलों में आज धूप और छांव रहेगी। कई जिलों में बूंदाबांदी हो सकती है। मौसम विभाग ने दो दिनों तक प्रदेश में ऐसा ही मौसम रहने की संभावना जताई। भोपाल, विदिशा, रायसेन, सीहोर, नर्मदापुरम, बैतूल, हरदा, बुरहानपुर, खंडवा, खरगोन, बड़वानी, अलीराजपुर, झाबुआ, धार, इंदौर, रतलाम, उज्जैन, देवास, शाजापुर, आगरमालवा, मंदसौर, नीमच, गुना, शिवपुरी, सिंगरौली, सीधी, रीवा, सतना, अनूपपुर, शहडोल, उमरिया, डिंडोरी, छिंदवाड़ा, सिवनी, बालाघाट में हल्की बारिश की संभावना है।
तो ये थी शाम तक की मुख्य खबरें। रोजाना ऐसे ही मध्य प्रदेश से अपडेट रहने के लिए Clean News MP को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।